Punjab Congress में पिछले लंबे वक्त से कलह मची है। जहां सिद्धू अमरिंदर को कैप्टन मानने को तैयार नहीं है, तो वहीं कैप्टन भी सिद्धू को पार्टी का गुरु नहीं बनाना चाहते। लेकिन इस तनातनी के बीच आलाकमान ने आखिरकार सुलह कराने के लिए बड़ा कदम उठा लिया। सीएम अमरिंदर के मान मनोबल के बाद दिल्ली दरबार से सिद्धू को अध्यक्ष बनाने के लिए हरी झंडी दिखा दी गई, जिसके बाद पंजाब की सियासत नया मोड़ ले सकती है। Punjab Congress का सबसे मजबूत गढ़ माना जाता है। इसे जीतने के लिए सत्तारूढ़ पार्टी पूरा जोर लगा रही है, लेकिन दिग्गजों के बीच मची कलह उसकी जीत की राह में रोड़े अटका रही है। मगर अब आला कमान ने ऐसा फॉर्मूला निकाल लिया है जिससे कैप्टन भी नाराज नहीं होंगे और गुरु का भी गुस्सा दूर होगा। sonia gandhi ने नवजोत सिंह सिद्धू को Punjab Congress का अध्यक्ष बना दिया है। अब वो सुनील जाखड़ की जगह लेंगे। मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह के साथ चल रहे लंबे विवाद और खींचतान के बाद आखिरकार केंद्रीय आला कमान ने ये बड़ा फैसला ले ही लिया। Punjab Congress की कमान सिर्फ नवजोत सिंह सिद्धू के हाथ में ही नहीं दी गई है, बल्कि चार वर्किंग प्रेसिडेंट भी बनाए गए हैं। कांग्रेस आलाकमान ने आने वाले चुनावों को देखते हुए इसमें क्षेत्रीय और जातीय समीकरण का भी ख्याल रखा है। जिन चार लोगों को वर्किंग प्रेसिडेंट बनाया गया है, उनमें कुलजीत नागरा जट सिख समुदाय से आते हैं, Sukhwinder Singh दलित हैं, संगत सिंह पिछड़ा जाति से हैं और पवन गोयल हिंदू हैं। हालांकि ये फैसला लेना sonia gandhi के लिए इतना आसान नहीं था, क्योंकि मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की ओर से शुरू से ही नवजोत सिंह सिद्धू को कोई बड़ा पद देने का विरोध किया गया था। यही कारण रहा कि नवजोत सिंह सिद्धू की ताजपोशी लंबे वक्त तक रुकी रही थी। सिद्धू के नाम के ऐलान से पहले भी कैप्टन ने अपने लोगों के साथ मुलाकात की और कांग्रेस अध्यक्ष sonia gandhi को चिट्ठी लिखी थी। इस नाराजगी के बीच सोनिया ने कैप्टन से बातचीत की थी, जिसके बाद वो सिद्धू को Punjab Congress का गुरु बनाने के लिए राजी हो गए थे। उनके मान मनोबल के बाद ही दिल्ली दरबार से सिद्धू को हरी झंडी दिखाई गई। यानी साफ है कि Punjab Congress के कैप्टन सिद्धू होंगे और अमरिंदर पंजाब के कैप्टन होंगे। अब देखना होगा कि मनमुटाव के बाद दोनों नेता आपस में कैसे तालमेल बैठाते हैं। DBLIVE की रिपोर्ट।